इसकी पहले गणित में हम लोगों ने महत्तपुन तथ्य को पढ़ लिया था परसेंटेश के आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो कल के बात की सीरीज है लेकिन सबसे पहले मैं आपको बेसिक गणित पढ़ाऊंगा मने गणित की भासा कैसे पकड़ा जाता है गणित की एकेट करके खंड वाई खंड प्रश्णों के सीरीज लाएंगे जहांपे प्रश्ण आपका छपा रहेगा टाइप रहेगा पहले से उसको हल करते चलेंगे अभी आपके मनमिक प्रश्णा रहोगा कि दुर्गेसर जब पढ़ाते हैं तो प्रश्ण बोलते क्यों है विए क कि अभी हम आपको टृष्ण की भास असम्जा रहे हैं क्यों की बोलकर मैं अपणी मौत समें आंबुल चल की भास म keणाता हूं बाद में जब किताभी की भास आएगी उससे कैसे डिकोर्ण करना है इस बाट को समझना हमारे बहुर आपकी लिए सबस्यादा अमान क 봤र प्र खरित्ते समय दस परसंड की ठगी करता है, तथा शामान को बेचते समय भी दस प्रसंड की ठगी करता है, इस प्रकार दुकानदार को कितने प्रसंड की लाब अत्वा हानी होगी, जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताईए, इसी सीरीज के साथ हम लोग एक के करके आज आगे बढ़ेंगे, जल्दी बताईए, एक दुकानदार एक सामान को खरिकते समय दस परसंड की ठगी करता है, और उस सामान को बेचते समय भी दस परसंड की ठगी करता है, तो जल्दी से कमेंट गरे कि आप लग हमें ये बताईए, कि उस प्रकार उस दुकानदार को कितने प्रिश्यत की कोई फॉर्मुला नहीं कुछ भी रटना नहीं है लेकिन बिना सुत्र बिना फॉर्मुले के पढ़ाते हैं किवल सौ पे पूरा परसेंटेश खतम करते हैं आईए देखते हैं अलगलग लोगों ने अलगलग जवाब दिए जल्दिली फटाफट जवाब दीजिए अब सभी जवाब दीजिए क्योंकि एक ऐसी बेंच है जहां पर गड़ी सबको दिक्कत होती है लेकिन आप यकीन मानिए आप कहेंगे कि वास्तों गड़ी सबसे ज्यादा आसान है अभी तक किसी के सही उत्तर नहीं आ रहें जल्दिली जवाब दीजिएगा किसी के भी शही अंसर न भूमालने जी विस दुकाने दान उने यहां पर गड़ी अगर यहां पर गड़ी एक थथगी करी तो लोटेली कितने क्मिनट spirits बताइए अगर यह न 27 अगर 10 वर्पई के थी उसने ठागी की 10 पर सेंट तो कितने में लाईगा अगर दुकान कोई समान करे 육रता है ओ ठागी करता है तो कमें लाएगा जादे में आपने पनाया नयी debak दाइगा अगर वह सामान सव का है तो क्या करेगा थिल एक सव दस बटा और जाया तो पहले का रिया उसने सामान खरिते समय 10% का ठगी किया 110 बटा 100 क्लियर कोई डौर किसी को दूसरी बात जब सामान को बेच रहा है फिर 10% का ठगी कर रहा है मनि बेचते समय उसे 10% इस्तरा लाव ले रहा है फिर क्या हो जाएगा गुड़े 110 बटा 100 अगर इसका विकल्प देता विकल्प ऐसा देता विकल्प एक परषेंड्ल की हौत माइनस एक परषेंड फिर बीकक्प लिएदा डिया तो तो आप लोग प्रिकों से बिकल्प लग लगाते बतायी बदाई सप्का गलत जिससे साथ साथ लोगों उत्तर दिया था हमें तो लगता सब क्यों उत्तर गलत होते हैं वो दोनों तरफ से लाब कमा रहे फैदाल चीज़ कर रहा है अब क्या करेंगे 100-100 से खतन यह लड़ो इस से यह लड़ो इस से ठीप अब क्या होगा 111 गुड़े बता है जब तो दोनों तरफ से फाइदा होता है एक खरीते समय और एक बेचते समय मेरी बात को समझेगा गौर करिएगा आप लोगों ने बताईए अभी प्रशन गलत किया इसको नोट डाउन करिएगा इसे इंपोर्टेन में लिखेगा जो प्रशन की भासा होती है यह ग जहागर बताता ज़ादा करकर नई बताता कबभधे न हां की कव तो कॉंसर्ट मेजएगा जो साती जहां भी लाइब वह से और फेस्पीश यहां भी यह सभी सबसे पहला के करेंगे कि इस वीडियो को जादा जादा लोगों तक शेयर कर दें कि भी है तुप जल्द एली शेयर कर देंगे तो ज्याद ज्याद लोगों तक पहुच जाएगा यह किलियर हुआ अगर किलियर हो गया हो तो आई एक आज प्रश्ण हम इस पर और आदे फिर हम लोग आगे बढ़े इसकी इंसाट ले लिजिएगा अब यह बता ही कितने लोग के प्रश्ण ग एक दुकांदार एक दुकांदार एक वस्तु पर एक वस्तु पर बीस परसंड की छूट देने का वादा करता है उसके पच्चा दस परसंड की ठगी करता है इस प्रकार दुकांदार आई पर क्या प्रभाव पड़ेगा दुकांदार की आई पर क्या प्रभाव पड़ेगा बीस परसंड बढ़ा कर अंकित करता है और दस परसंड की ठगी करता है आई इसको लगाईएगा इसके एक नोट्स बनाते चलिए एक दम बेतर नोट्स होगा उसके बाद किसी भी किताब से पढ़ेंगे आपको उत्ता पता चलिएगा कोई भी किताब रहे उसका नियम मलग आपका नियम इद्धा मलग हम लोग इद्धा मलग पढ़ते वालग पढ़ाते हैं कोई नियम से समझाता नहीं किलियर हुआ या नहीं हुआ बताइए अरे यार इतना सरल प्रश्ण हम आप लोग को बोल रहे हैं क्या हुआ जी यूटूप बदाई जलिशे एक दुकांदार कोई सामान है कोई वस्तु है जब उस सामान को बेजता है तो बीस परसें अधिक अंकित करता है और दस परसेंट ठगी करता है तो हमने क्या सिखा कि जब वस्तु का मोल नहीं पता माना वस्तु कितने का था सौ रुपय का था सौ कि मैंने माना न cope स्टनिंग बता था मैं पूरा पर्संट सो में पढूंगा जब वस्तु अपने आप में सो परसंट थी तो दुकान दर क्या करता बीस परसंट 20 परशन अधिक अंगीत करता है 20 परशन का मतलब गुड़े 120 बटा 100 बढ़ा का अंगीत करेगा तो उसको लाग ज्यादा मिलेगा छूट दिया था 20 परशन का छूट दिया था मैंने गलत बोल दिया मतलब गलत लेख लिया कि वह एक दुकान दा 20 परशन की छूट देता है छूट देना मने कम में दिया छूट बोला था मैंने ना छूट छूट मतलब 80 बटा 100 में दिया और 10 परशन की ठगी करता है 10 परशन की ठगी माने कितना हो जाएगा 110 बटा 100 छूट माने कम करना छूट माने कम करना और ठगी माने ज़्यादा लेना ठगी माने ज़्यादा लेना छूट माने कम करना किलियर वह कॉंसेट अब आई इसको हल करते हैं अब देखें 100-100 से कैंसिल यह लड़ो इससे 1188 100 से कम है कि ज़्यादा कम कितना कम तो आपने यह देखा कि यह है माइनस 12% माइनस का मैरा मतलब होता है लॉस होना माने उस दुकानदार को 12% की हानी होगी 12% की क्या होगी कमी ठीक है 12% की लॉस या 12% की कमी होगी अब बताई कितने लोग को सारे कॉंसेट समझ में आए अब हम topic change करने जा रहे हैं अगर आपको समझ में आ चुका हो जो ठीक है वरना अब हम topic change करने जा रहे हैं इसके बाद अब हमारी topic change होगी अब हम यही सवाल का यही नियम कहां पी यूज करेंगे अब हम लोग छत्रफल पर चकविधी ब्याज पर मेंसुरेशन पर आयतन पर य लाइप क्लास है, डेली क्लास के लिए आप लोग टेलीगरम पे जूड़े लेगा, टेलीगरम मैं पिस्टॉल करेगा, सर्च करेगा दुरुजे सर बिनायस सब्सक्रिब्स इृ लनी भिन मुदर पसी लिखेगा, अब जब मैं छट्रफल पढ़ााँएगा, गश्चतर और को याइड भेसिक फर्मूला से हल करना चाहते हैं या बड़ी सूत हो yugण बड़ेश बात aren't जिसे यह हमारा चाहे यह हमारा बित्त हो गया यह हमारा आयत हो गया या वर्ग हो गया यह हमारा आयत हो गया और चाहे यह हमारा त्रेबुज हो गया इनके बारे में एक बाद जानते रहेगा फैले मेरी बात बेसिक समझेगा फिर यह परसेंटेज में हल करूंगा, यह सारे शवाल हम परसेंटेज से ही हल करेंगे, इनकी विशिस्ता जैनेगा, इसमें होता है 2D आकरती, एक होता है 3D आकरती, क्या होता है, 2D आखरती, तो जहां पे छत्रफल निकाला जाता है, जहां पे छत्रफल निकाला जाता है, व होगा तो पाई-आज मन्हें आर का मतलब दू बार यहां पर देखेगा गुजा गुडे भुजा एसे यहां पर कर चटरफल की बात करूंगा तो यहां पर हमने क्या देखा यह हो जाएगा पाई-आर-तुली क्या होगा फुझा है इसका यहां अखर भी क्या होगा क्या होगा ओ assum हो प्रित कि भृक्त कि यहां ब क्या बदगी होगा तो यहां पर हमें यह देखना है कि यहां पर जहां पे चुत्रफल की बाद करेगा वहां पर दो बार आर दो भाद बुजा दो बार लेंद इन तो ब्रीट यहां भी देखेंगे दो अब इस तरह की प्रश्न को जब प्रजशत में लगाना होगा तो पर यह बड़ी शावाल लेकिन आज आप लोग थोड़ा सा समयते देंगे, थोड़ी से लॉजिक समझ लेंगे, कभी भविश में आपके सवाल गलत नहीं होगे. आईए देखते हैं कैसे हमें हल करना है. तो चले सवाल पे, आप लोग तयार हैं? अगर आप लोग तयार हूँगे, तब ही हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ ठीक हैं? चली, अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम लोग. चली, द्यान से दिखेगा. लिखेगा, एक आयत के द्यान से लिखेगा, एक आयत के, अभी चेत्रफल पर आधारित प्रशन, अब उसमें लिखेगा, एक आयत की लंबाई में, एक आयत की लंबाई में, बीस प्रत्शत की भृध्धि कर दीजए, एक आयत की लंबाई में 20 प्रच्षत की ब्रिद्धी कर दी जाए तथा उसकी चोड़ाई में 30% की कमी कर दी जाए तो उसके छेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा प्रश्ण को गौर समझेगा एक आयत की लंबाई में 20% की ब्रिद्धी कर दी जाए तथा उसकी चोड़ाई में 30% की कमी की जाए तो उसके छेत्रफल पर क्या परिवर्तन होगा जल्दी से कमेंट करके बताईए एक लाइन में आपका उत्ताराना चाहिए एक लाइन में मतलब इतना बड़ा प्रश्न हो उत्तारा आपको एक लाइन में हिला ना है और मात्र 13 सेकंड मलत तीन सेकंड जाए चार सेकंड जाद आपको समनी लगेगा जल्दी बताई क्या होगा कि यहां पे सबसे पहले में एक विधी बताई थी जहाँ कुछ नहीं दिया हो माना सव मन यह जो चत्रफल था यह अपने आपने आप में सव था जर सव था तो इसकी जो लंबाई कितना वड़ाएं गया 20 तो कुछ नहीं करना है यह सबाज कुछ not नहीं मानना है यह लिखेंगे 120 बटा 100 क्लिया अब इसकी चोड़ाई में 30% की कमी करना है तो क्या लिखेंगे चोड़ाई में 30% कमी है तो लिखेंगे 70 बटा 100 क्लिया 70 बटा 100 अब देखिए अब इसको चापू लगाना सुरू करिए 100 100 से कैंसिल यह इस से कैंसिल यह इस से बचा क्या 12 सते 84 अब यह बताईए 84 जो है 100 से कम है की ज्यादा 100 से कम है की ज्यादा पता चला कम है कितना कम है तो माइनेस 16% का नुक्सान होगा माइनेस 16% का नुक्सान होगा मानिस कि जे छेत्रफल है वो माइनस 16% हो जाएगी आप सोचिए इस प्रश्ण को अगर किसी किताब में देखेगा तो इतना बड़ा सा लगा है लेकिन आप यहाँ पे इतना आसानी से समझ गए कि जेतना आपने कभी सोचा आपको समझ माया अभी पूरा पढ़ाएंगे केवल ब्रेथ त्रिभोज गोला संकु बेलन सब पढ़ाएंगे घबलाईगे अगर समझ में आगया हो तो वीडियो लिएक को सेर कर दीजे आपने लाइक नहीं क्या तो लाइक कर रक लिजएगा ठीक है सब्सक्राइब करके आपके बेल आइकन नहीं देवाओं, बेल आइकन भी चेक कर लिजेगा, ताकि हर वीडियो को अडिविकेशन आपको पहने मिले, अगर आप चाहे आप ये ये यूटूब इलेनी भी दुरगेश पर देख रहे हैं, आई आगे देखते हैं, अब एक पैस्ट लो लिखेगा, एक बारो लिखेगा, फिर मैं टॉपिक चेंज कर रहा हूँ, और हाने के बाद टॉपिक चेंज कर रहा हूँ, इसके बाद दूसरे पे चलता हूँ, दूसरे आपको पे, एक आयत के, एक आयत के, लंबाई में, एक आयत के लंबाई में, पचीस प्रशन की ब्रिद्धि कर तथा उसकी चौड़ाई में 20 प्रत्सत की कमी कर दीज़ें। इस प्रकार उसके छत्रफल पर क्या प्रभाव पढ़ेगा। जल्दी सुत्तर बताएगा मात्र 10 सेकंड आपके पास। 10 सेकंड में आपको सवाल लगाना है। क्या आप गणित के सवाल 10 सेकंड में लगा सकते हैं। जलूर लगा सकते हैं। कभी आपने सोचा नहीं। आपने कभी चाहा नहीं। जाप भी चाहेंगे आप लगा लेंगे। पताईज़े लिए लिए आप लो। चल्ला है। ये वीडियो से में Facebook पर भी लाइक चल्ला है। यूटूब पर भी लाइक चल्ला है। दोनों जग लाइक चल्ला है। जहां जहां भी आप जुड़ होंगे। ठीक है। सभी साथी को एक तुसरी को शेयर कर देंगे। है। क्या परभाब पड़ेगा, कमेंट करैंब बताई है, आप लोग। क्या परभाब पड़ेगा जल्दी बताई है। छिव्झीर के लाइक चल लहीए। फिर से चेक कर लिजेगे। जल्दी मेंट करगे। कोई का रहा है। % कोई कर रहा है देखते हैं अब हम लो मोग देखते हैं क्या होगा ध्यान से समझिएगा एक को कहरा है कि एक कोई आयत हैає में कितना बढ़ाया गा 25 ठीड लिखेंगे कि द्टाए गार किद्फेन किनो कि पट्फेन माना जब कुछ नहीं था तो какое कि मानोज का च्छेतफल पहले 100 फिर गुडे पहले उसने लंबाई में कितना बढ़ाया 125 हम लिखेंगे 125 का बटा 100 गुडे उसके लंबाई में कितना कम किया कितना कम किया 20 परसंट तो 80 बटा 100 अब ज़रा बताइए आप लोग कमेंड करके मैं आपको वह दे रहा हूं विकल्ब बिकल्ब यहां भी बिकल्ब दे रहा हूं ध्यांच देखेगा अब बिकल्ब जवाब दीजिये पहले बिकल्ब ए प्लस सो परसेंट बिकल्ब बी माइनस सो परसेंट बिकल्ब अब एक विकल्ब दीजिए अब बताइए कौन सा विकल्ब आपने सही किया है तब हम आगे सवाल लगाएं आपके इसाफ से कौन सा विकल्ब सही है आपके इसाफ से कौन सा विकल्ब सही है सो परसेंट माइनस सो परसेंट लो चेंज क्या होगा जली बताइएगा आईए देखते हैं क्या होगा कितना इंट्रेस्टिंग सवाल हो कितना सलल सवाल है बताइए क्या किया हमने सो सो को कैंसिल कर दिया ठीक है जीरो जीरो कैंसिल हो गया अभ्यांज देखेगा अगर हम दो से काटेंगे चार दो से काटेंगे तो पांच पांच से काटेंगे तो पचीस उपर क्या बचेगा पचीस गुड़े चार बराबर क्या हुआ सौ परसेंट तो बताईए जब सौ परसेंट उसका छेत्रफल था फिर सो ही हो गया तो क्या होगा नो जैंज इसके छेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं हो थेक इसके छेत्रफल में कोई परिवर्तल नहीं होगा कॉंसर्ट के लियर अब ज़रा कमेंट करके बताइए कितने लोग का ये कॉंसर्ट पूरी तरीके से क्लियर हो गया सोचिए ये परसेंटेज का सवाल मैंसुरेशन हमने यूज किया और आपनों तर्फटाक से बता रिया बताइए आपने मात्र दस से पंदर सेगंड लेकिन इस प्रश्न को हल करने के लिए जब किताबों में से लगाएंगे तो डेड़न पेज में लगता है माना उसकी नमबाए येक्स थी फिर येक्स का पचीस परसेंट येक्स का सो प्लत पचीस बटा सो फिर जोड़ेंगे कि फिर रखेंगे फिर उसका चतफल निकालेंगे पुराने चतफ़ से नए चतफ़ से तुलना करेंगे तब जाके पता चलेगा कि नो चेंज लिकिन आपने एक लाइन में बता दिया मत मुष्किल से 10 से 15 सेंड में कि नो चेंज कॉंसेट के लिए किसी कोई डाउट अगर आपको लग रहा है वीडियो समझ में आ रहा है दूसरे लोग को भी समझ में आएगा तो शेयर करना ना गूलेगा अब हम लोग प्रश्न को बदलने जा रहे हैं अब हम प्रश्न को बदलेंगे और मैं देखता हूँ कि अगर ये टॉपिक समझ में आ गए तो ठीक नहीं तो उसके बाद कॉंसेट पूरी तरह से बदल जुका रहेगा एक प्रश्न लिखेगा एक प्रश्न लिखेगा जहां से ब्रिद्धि कर दी गई तथा उसकी चोड़ाई में भी तथा उसकी चोड़ाई में भी पचास परश्न की ब्रिद्धि कर दी गई तो बताएं कि उसके चेत्रफल में कितने परश्न की ब्रिद्धि हुई जल्दी से बताएं दस से पंदर सिकन है आपके पास सबी लोग बताएं सबी लोग जल्दी बतायों और के आफ मैं टेलिक्लास के लिए टेली राम पर जोड़े दिएगा टेली चुल सकते हैं प्लब्ध है आपको इहां से हो गया आगे बढ़े चली दिखते हैं इसको इसकी इसको करिएगा हम नेक्स प्रेश पर चलते हैं आई दिखते हैं नेक्स पर आएंगे यहां पर हम नहीं देखा कि पहले माना चरपलत क्या था अपने आप में शो था फिर गुड़े कितनी ब्रिद्ध होई तीश तो भईया एक सो थीश बट्टा सव फिर के रोज के चट फल में कितनी ब्रिद्ध होई पचास एक सव पचास बट्टा सव अब आईए अब इसको चाकुष से काटना शुरू करते हैं ना स्व यह व्याव शुस से कीअलग Edda si3 यह वीद्ध ते रहा गुड़े 15 ते रहा की होगा 15 45 अ कि 15 545 ऊंने 205 छा सौ नैं 100 से कितना ज्यादा है कितने लोग का 55 परशन उत्तर रहा था सोचिए एक लाइन में आपका एंस्वर आगया किते में एक लाइन ठेक एक लाइन में आपने असानी से उत्तर निकाल लिए अब हम त्रिभूच पढ़ाएंगे अब हम क्या पढ़ाएंगे त्रिभूच अब हम लोग क्या पढ़ेंगे त्रिभूच अब हम लोग क्या पढ़ेंगे त्रिभूच पढ़ेंगे अब लोग क्या पढ़ेंगे त्रिःभुच, इसी नीयम में पढ़ेंगे, कोई अलग नीयम यूज नहीं करेंगे, इसी नीयम में त्रिःभुच भी पढ़ना है, तयार है आप लोग? बता है आप लोग नभी तक लाइक, शेयर नहीं किया, क्या गजब के है, मतलब अगर श याद वह जाएंगे न यह द्यां से देखते हैं अब लोनMAN रभुछ प्ड़ाएंगे लिखेगा किसी भी त्रिभुच दिखे ये C handed mortgage c Chinese कि आधार में एक त्रिभुच कैवार्में ट्रिभुच के आधार में एक त्रिभुच के आधार में 20% की व्रिद्धी कर दी गई तथा उसके लंब में तथा उसके लंब में भी 20% की कमी कर दी गई इस प्रकार त्रिभुच के छत्रफल में कितने परसंड की कमी होगी हमने दोनों को माइनस 20 किया है माइनस 20% यहां भी किया है माइनस 20% यहां भी किया अब आपको ये बताना है कि ओवराल वो जो वो त्रिभुच था उस त्रिभुच में कुल कितने परसंड की कमी होगी अब आपके सरम को तिवोज कच्छतफल नहीं आदे सर में फॉर्मूला नहीं आदे नहीं मालिक यहां पर कोई फॉर्मूला यूज नहीं करना है मेरी गणिती कच्छा में आपको फॉर्मूला एकदम यूज नहीं करना है क्यूं कि फॉर्मूला रटना होता तो दुर्गेश परसेंट कम हुआ ना कमी तो हो जाएगा 802 100 क्या होगे 802 100 फिर किरा 20 परसेंट कमी हुआ फिर 802 100 100 से कैंसेल यह लट्डो इससे कैंसेल यह लट्डो इससे अब हो गया यह 8 864 100 से काम ज्यादा कम कितना कम माइनेस 36% की कमी हुई क्लियर हुआ इसकी इन सोट आप इसे कर सकते हैं डेली क्लास में जुड़ने के लिए डेली क्लास में जुड़े रहने के लिए टेली ग्राम पे इलनी बिदुर्गे सर्च करके जुड़े रहेगा अब यहां से जो पढ़ेंगे अब मोड लेगा अब यहां से क्या होगा एक बड़ा मोड लेगा दोनों पर कमी क्या था मैंने दोनों पर कमी था अब मैं जो यहां से पढ़ाऊंगा वो एक बड़ा सा मोड लेगा और आप भी सोचेंगे कि सर यहां से तो कर बढ़ाऊंगा आई दिखते हैं देली क्लास के लिए आप टेली ग्राम एप इस्टॉल करिएगा सर्च करिएगा दुर्गेश सर बीना स्पेस के जुड़िएगा इलैनिबल दुर्गेश और आउनलाइन क्लास के लिए 6306344367 अब जो इसके बाद पढ़ने जा रहे हैं वहां से थोड़ी सी आपको दिक्कत हो सकती है थोड़ी सी तक्लिप लेकिन अब आपको एक बार वहां का कॉंसर्ट समझाएगा तो यकीन मानिए गणित को इतना हलुआ माल लेंगे आपने कभी सोचा भी नहीं था है तो आप तयार है इसके बाद प्रट होने पने की लिए इसके बाद प्रशéo होने के लिए परशान है असेन कने की लिए अपरिचान और अब कुछ कि लिए है कि अपटाए ओसा अब और डिखा दे रहा है वो डबल क्लिक अपनी स्कीन पर करेंगे तो पूरा डिस्प्ले को डबल क्लिक करेंगो जूम आउट कर देगा वो आपकी मोबाईल से सिस्टम है यहां सिस्टम नहीं है ठीक है अब आईए अब हम लोग एक नई विधी की आगाज करते हैं लिखेगा एक वर की गुजा में 20% की बृद्धी कर दी जाए तो उसके छित्रफल में कितने प्रत्सत की बृद्धी होगी एक वर की भुजा में 20% की बृद्धी कर दी जाए तो उसके छित्रफल में कितने प्रत्सत की बृद्धी होगी ठीक आप लोग इसे हल करिए हल करके बताइए कुछ लोग कहरें सरे आप एक बार कहमी एक बार कुछ भी बोले थे आपको समझ में आ गया ना आप कॉंस्सेट समझ अंक परिस्षां में बदल देगा जरूरी है जो अंक्हाम यहां बोलते वही अंक परिस्षां में गहिस्ट करने के लिए नहीं कि एक वर की मुझा में 20 पर्शन के ब्रिद्ध कर दिजा तो उसके तफल में कितने पर्शन के ब्रिद्ध होगी जल्दी जबाब दीजे सभी लोग यहां सट टेक्निक शुरू हुआ अब यहां से कॉंसे ड़का सुरू होना सुरू हुआ बते जल्दी कमेंट करके सभी लोग है सभी लोग हुआ सबी निभी देड़ ए लीकिन को राइब में वह जैयर कर는데 पुरांट क्लिक कर शैर ले अ कैसे इसका प्रसेंट अंब इसको भी चेक करते हैं इसको जानते हैं इक काम बेस्यादा जब किसी भी आकरती का तूड़ी आकृति, तूड़ी आकृति का एक भुजा दिया हो, उसका च्छत्रफल पूछे, उसको दो भुजा आपने आप कर लेंगे, मैंने आज ही स्टार्टिंगे बता दिया था, कैसे माना इसका च्छत्रफल पहले आपने आप में शौंधा, फिर गुड़े, अब वरत जो च्छत्रफल होता है वह भूजा, गुडे, भूजा दो बार, अगर एक बार दे, घांसबरी बार सुनियेगा, अगर एक बार दे और च्छत्रफल पूछे, तो गुड़ा आपको दो बार करनेगे, कितनी बार? दो बार, तो क्या करेंगे हमे, तो यह हो दागा हमारा, सव हुआ है तो हम लिखेंगे एक सो बीस बट्टा सव फिर गुड़े एक सो बीस बट्टा सव मेरी बात को गोर्ज समझेगा जहां भी कहीं तूडी आकरती दे और च्छत्रफल पूछे तो उसका गुड़ा आपको दो बार करना है एक दम मान लेजी एक दम बेशिक को अब हम क् मैं अब तूफ अब्सका गए करिए लेंगे साओ सोंस सबसे कैंसिल यहाँ ट्टी से कैंसिल jaheaila jose 12 उआएअ बुड़े 12 करेंगे तो 144 और 144 शाइगा कमने तेखा पलस 54प अबगी होगा किलियर हो गया अगर किलियर हो गया थो अब हम लोग और आगे बढ़ें पाटन समझ भाया अभी मिक्स करके सवाल गोलेंगे अभी इतना भी आसान नहीं कि इतना हम आप समझते अभी सभी लोग गल्तियां करेंगे अभी देखेगा अभी सभी लोग गलतियां भी करेंगे अभी नहीं करेंगे वह बताओं कहां करेंगे लेकिन अगर यह बेसिक समझ में आ जाएगा तो बहुत यह आसान से करेंगे सोचे एक लाइन आप उत्तरला रहे है एक लाइन में फिर भी संख्या नहीं पढाई है मुझे नीपटा यहां हाई एक संभावत्रसाब की एक शंभावत्रसाबशाब精ीन भोजामें statistically दस परस लंगे की कमी कर दिजाए दस प्रत्षत की कमी कर दिजाए तो उसके छेत्रफल में कितने प्रत्षत की कमी होगे एक संभाहुत्रिवुच के भुजा में दस पर्षन की कमी कर दी जाए तो उसके छेत्रफल में कितने प्रत्सत की कमी होगी बताई आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं पता नहीं क्या का है ऐसा क्या दिक्कत है बताई तो अगर दिक्कत जादा लग रहे हो तो फिर बताई आप लोग के लिए आम लोगों को ने देखा कि मेरे पर स्टार्टिंग बता दिया था कि कि किसी भी आकरती का यदि च्छत्रफल पूछे और एक भुजा दियो थम्हें फार्मूले से कोई मतलब नहीं है कि कड़ी में पने भुजा कड़ी में भुजा कड़ी में भुजा कड़ी में तीन का भुजा स्कॉर बटे चार है सामें कुछ भी फार्मूले यूज नहीं करना है हमें एफ़ इतना जानना है अगर ऊच Jenp symptom पूछ रहा वंदा पूछ रहा है और बन्दा च transform पूछ रहा है और हमें क्या-क्या ग्यात है तो हमने पदा हम लोग को जो ग्यात है और को से पना पूछ वह एक निया था है तो जे अनले चिë वहने हमने हल किया, तो पाया है कि उसका चेतरफल पहले क्या था? जब उसका चेतरफल अपने आपने शो था तो पहले क्या होता है? 10% की कमी, जब 10% कमी होगा तो जाएगा 90 जबचाए 100 अब क्या करेंगे इसे डिवाड dose करेंगे 100 सो से कंसिल यह इस से कंसिल 89, 81, 81, 81, 100, 100 काम है, आदा जादा कमें, कितना कम है 10%, तो दिया के थिम निश्म ने का द्युत्तर होगा? वा क्या होगा? 15% होगा, क्या होगा? 19% होगा! । इस ? । क्या होगा वो? 19% होगा? ठिक कोई दिक्कत किजी कोई समस्या कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है न बताइए जो आज़की क्लास ही खतम होती है असवे को बहुत बहुत धन्यवाद बैस्ट अफ लग जैहिन जैवाद